हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको एक आवाज़ सुनाती हूँ। ये आवाज़ सुन रहे हैं ना आपने? ये आवाज़ है क्रिस्पी मूंग दाल की। तली हुई मूंग दाल भले किसे पसंद नहीं आती, बड़ी चटपटी और मज़ेदार सी लगती है। बड़ा मज़ा आता है ना इसको खाने में। तो आज देखिए मैं कैसे इस मूंग दाल को बना रही हूँ, परंतु मैं तल करके नहीं बनाने वाली हूँ। कैसे बना रही हूँ ये जानने के लिए तो आपको चलना पड़ेगा मेरे साथ मेरे किचन में इस वीडियो के संग संग। तो हम जहाँ मिलकर बनाएंगे ये सुंदर सी और टेस्टी सी दिखने वाली चटपटी मूंग दाल। आधा कप मूंग दाल को मैंने अच्छा से धो करके रात में थोड़े से बेकिंग सोडा के साथ, एकदम नाम मात्र के बेकिंग सोडा के साथ भिगो दिया था, जिसका सुबह मैंने पानी निकाल करके इस प्रकार रख लिया। परंतु पानी निकालने से मेरा काम नहीं हुआ है। मेरे को दाल एकदम ड्राई सी चाहिए, तो उसके लिए मैंने क्या किया है, एक कपड़ा इस प्रकार कॉटन का कपड़ा आप कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे तो एक टॉवल भी ले सकते हैं, उस पर दाल को इस प्रकार फैला करके इसको रख देनी है। दाल को इस प्रकार फैलाने का रीज़न यह है कि जो पानी हमारे हाथ में दिख रहा है ना, वो बिल्कुल सूख जाना चाहिए। इस प्रकार हम दबा देंगे ताकि पानी ऑब्जर्व हो जाए इसी कपड़े में, और फैन को चला देंगे। दो घंटे बाद हम जब मिलेंगे तब देखेंगे कि क्या कंडीशन है। दो घंटे हो गए हैं, पंखे की हवा के नीचे मेरी दाल सूख गई है, परंतु यह उतनी नहीं सूखी है कि इसको हम सूखा गए। इसका मॉइस्चर जो ऊपर का जैसे हाथ में जो गिल्लापन लगता है वो ख़त्म हो गया है, पर दाल तो अभी गिल्ली है। हमें ऐसी ही दाल चाहिए हमारी इस रेसिपी के लिए। तो हम इसको एक बार ढक के रखते हैं और चलते हैं, हम तैयारी करते हैं आगे की कुछ और। यहाँ पर मैंने ली है एक कढ़ाई। कोशिश करिए कि फ्लैट कढ़ाई इस प्रकार की नॉन स्टिक वाली ही हम लें। उसमें मैंने डाला बिल्कुल नाम मात्र का तेल। गैस को कर दिया ऑन और अब हमारी दाल को हम कर लेते हैं ट्रांसफ़र एक प्लेट में। फ्रेंड्स, तेल हमें बहुत कम मात्रा में डालना होता है, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज़ हमें इसको भूनने में थोड़ी दिक्कत होएगी। तो हमारी दाल यहाँ तैयार है, तेल हल्का सा गर्म हो गया है, तो हम डाल देते हैं इस दाल को इसके अंदर। तेज़ आंच अभी रहेगी हमारी एक मिनट तक और हम दाल को पूरा कंटिन्यूअस चलाते हुए पकाएंगे। फ्रेंड्स, दाल को हमें एक मिनट इसलिए तेज़ आंच पे पकाना है ताकि उसका ऊपर का जो पानी है वो जल्दी से सूख जाए, लेकिन हम पूरी देर इसको तेज़ आंच पर नहीं पकाएंगे, क्योंकि इससे ऊपर का कलर तो ब्राउन हो जाएगा दाल का, लेकिन दाल भीतर से कच्ची रह जाएगी। जबकि दाल को हमें धीरे-धीरे अच्छा से रोस्ट करना है ताकि यह अंदर तक पूरी क्रिस्पी बने, और इस प्रोसेस में कम से कम हमें 10 से 15 मिनट लग जाते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर एक बात और बता दूँ कि मैंने मात्र आधा कप दाल का रात में भिगोया था, जो फूल करके करीबन एक कप हो गई। अब जैसे जैसे हम भूनेंगे वैसे वैसे दाल की मात्रा भी कम होते जाएगी वापस। यहाँ पर एक चीज़ और आप देख रहे होंगे कि जो जो दाल के दाने हैं वो इसमें स्टेपुला में लग जाते हैं, उसको भी हमें हटा करके अलग करना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो क्या होंगे कि वो दाल के दाने पूरे पकेंगे नहीं, यानी कि पूरे क्रिस्पी नहीं होंगे और हमारी पूरी दाल को सोगी कर देंगे। एक मिनट होने के बाद मैंने गैस की आंच को कर दिया धीमे और चलाते हुए मेरे को तब तक पकाना है जब तक कि दाल का कलर एकदम चेंज होकर के मेरे को लगने लग जाए कि क्रिस्पी होने वाली है। दाल देखिए हमारी पक रही है। हमें बार-बार इस तरह चम्मच से इनके दाल पे लगे हुए दाने को स्टूला, स्टेपुला पे जो हमारे दाने लग जाते हैं दाल के, उनको हटाना पड़ेगा और हम दाल को चलाते रहेंगे। दाल जब हमारी पक रही है तो इसमें से अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू भी आने लग जाती है और धीरे-धीरे हम देखेंगे कि दाल के क्रिस्पी होने की आवाज़ आने लग गई, पर वो हमारे लिए पूरी सफिशिएंट नहीं होती है, हमें और पकाना होता है। फ्रेंड्स, अगर आप दाल को ज़्यादा मात्रा में बनाना चाह रहे हो तो मैं कहूँगी कि आप दाल को बेचेज में पकाइएगा, क्योंकि हम तल नहीं रहे हैं। हम तलने के समय में भी दाल को थोड़े-थोड़े बेच में पकाते हैं, तलते हैं। उसी प्रकार हमें जब भून रहे हैं तब भी दाल को थोड़े-थोड़े बेचेज में पकाना पड़ेगा। दाल हमारी काफ़ी क्रिस्पी हो रही है, खुशबू भी अच्छी आ रही है। तो हम क्या करेंगे कि इसको पहले पूरा फाइनल मानने के पहले हम थोड़ा सा दाल को एक दो बार मुंह में लेकर के चख लेंगे। इससे क्या होगा कि अगर दाल हमारी क्रिस्पी नहीं हुई हो तो हमें पता चल जाएगा। और कोई तरीका नहीं है इस दाल को ये चेक करने का कि दाल हमारी पकी कि नहीं पकी। एक दो बार आप चेक करेंगे, आपको लगेगा कि दाल की शायद पक रही है, लेकिन वो दाल कच्ची रहती है, क्योंकि आवाज़ तो हमें पहले ही आने लग जाती है कि हाँ हमारी दाल क्रिस्पी हो रही है, लेकिन इसको फाइनल क्रिस्पी होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। और फ्रेंड्स, एक बात और मैं बताऊं कि इस दाल को बनाने का सीक्रेट यही है कि आप इसको भिगोते समय थोड़ा सा बेकिंग सोडा ज़रूर डालिएगा, वरना दाल हमारी कड़ी हो जाएगी, उतनी सॉफ्ट नहीं होएगी जितनी कि तलने पर होती है। दाल मेरी पक गई है ऑलमोस्ट, तो मैं एक बार इसको मुंह में लेकर के वापस चेक कर लेती हूँ, क्रिस्पी हो गई है। तो अभी मैं गैस को तो बंद कर रही हूँ, लेकिन इस गरम कढ़ाई में 2-3 मिनट इसको चलाते रहूँगी। इससे क्या होगा कि दाल मेरी और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी।
हाँ, तो मैं कह रही थी कि अगर आप दाल में सोडा का थोड़ा सा प्रयोग करते हैं तो दाल हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट बन जाती है, क्योंकि हम तल नहीं रहे हैं। तो ये तो हमें मानना पड़ेगा कि यह दाल उतनी सॉफ्ट नहीं होएगी जितनी कि हमारी तली हुई होती है। हाँ, क्रिस्पी ज़रूर हो जाएगी, लेकिन थोड़ी कड़ी ज़रूर लगेगी। तो हमारी दाल यहाँ भुन गई है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मात्र थोड़ा सा नमक। हमने बाज़ार वाले दाल में देखा है कि उसमें नमक के अलावा और कुछ नहीं होता है, तो मैंने भी केवल नमक डाला है। और एक बार इस प्रकार चला करके पूरा मसाला हम इसमें यानी कि नमक को मिला लेंगे इसके अंदर। अब देखिए दाल मेरी तैयार है, मैं इसको डाल देती हूँ एक प्लेट में। आप देख सकते हैं कि दाल कितनी मज़ेदार बनी है। तो आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना और बेल का बटन देना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मैं आपके लिए और ऐसी सुंदर सुंदर इजी और हेल्दी वाली रेसिपीज़ लेकर के आ सकूँ। तो फिर मिलेंगे हम किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय जिनेंद्र। पसंद आ रही है ना आपको ये मूंग दाल, तो बनाइए।